पांच खाड़ी देशों के राजनयिक संबंध तोड़ने के बाद कतर बातचीत को राजी हो गया है। आतंकवाद का आरोप लगाकर संबंध तोड़ने वाले पांच खाड़ी देशों के सामने कतर ने सशर्त वार्ता का प्रस्ताव रखा है।
कतर खाड़ी के पांच पड़ोसी देशों के साथ विवादों को बातचीत से हल करने के लिए तैयार है, लेकिन उन्हें कतर की संप्रभुता का भी सम्मान करना चाहिए। एक टेलीविजन पर दिए अपने भाषण में शेख तमीम बिन अहमद अल थानी ने कहा कि कुवैत की मध्यस्थता और अमेरिका, तुर्की, जर्मनी सहित अन्य देशों के समर्थन पर गहन विचार विमर्श किया है। सारे तर्कों को समझकर ही कतर अपने पड़ोसी देशों के साथ बातचीत को तैयार हुआ है। प्रस्ताव के साथ ही कतर ने अपने आतंक निरोधी कानून में बदलाव की घोषणा की है। शेख तमीम बिन अहमद अल थानी की ओर से जारी नए आदेशों में नागरिकों और आतंकी संगठनों की दो राष्ट्रीय सूची बनाई गई है। इसके साथ ही ऐसे मापदंड भी बनाए गए हैं जिनके आधार पर लोगों और संगठनों को उक्त सूची में शामिल किया जाएगा। बता दें कि कतर और अरब देशों के बीच चल रहे संकट में आतंकवाद ही सबसे विवादित मुद्दा रहा है। अरब देश कतर पर इस्लामिक कट्टरपंथियों को समर्थन देने का आरोप लगाते रहे हैं। सऊदी अरब, मिस्र, बहरीन, संयुक्त अरब अमीरात और यमन ने कतर पर आतंकी संगठनों को बढ़ावा देने का आरोप लगाते हुए ही उससे अपने संबंध तोड़ लिए थे। DB Live की रिपोर्ट।